अभी तक हम तीन एक्सरसाइज कर चुके हैं क्वांट्स की, जहाँ पे हम अपनी स्पीड इंक्रीज़ करने की और एक्यूरेसी इंक्रीज़ करने की कोशिश कर रहे हैं। अभी आपके सामने तीस क्वेश्चन और आएंगे। आप ये तीस के तीस क्वेश्चन यहाँ भी कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो एक एक स्लाइड को मूव करके वहाँ भी इन क्वेश्चंस को आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। बेसिकली आपको पहले बीस क्वेश्चन सिर्फ नब्बे सेकंड में पूरे करने हैं। आपकी कोशिश होनी चाहिए कि नब्बे सेकंड से कम टाइम में आपके वो क्वेश्चन हो जाएं और बाकी के जो दस क्वेश्चन हैं उसे भी आपके पास थ्री एंड हाफ मिनट से ज़्यादा नहीं लगने चाहिए। दैट मीन्स कि total under five minutes you should be able to attempt these thirty questions. तो आप, मैं एक एक स्लाइड भी मूव कर रहा हूं ताकि आप जैसा आप करना चाहें, यहीं पे करना चाहें तो आप यहीं पे कर लीजिए, और अगर स्लाइड मूव करके करना चाहें तो वो भी आप अपने हिसाब से स्लाइड मूव कीजिए और उसको क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए, कोशिश कीजिए, क्योंकि जितनी इसकी प्रैक्टिस होगी मुझे पूरी उम्मीद है कि आपकी स्पीड और एक्यूरेसी उतनी ही ज़्यादा इम्प्रूव हो जाएगी। तो मैं स्लाइड को यहाँ पे अपने पास टाइम नहीं दूंगा क्योंकि वो आपने खुद तय करना है। बीस स्लाइड हैं, वहाँ पे सिर्फ एक दो सेकंड का टाइम है। बाकी जो तीस क्वेश्चन है वहाँ पे आप अपने हिसाब से स्लाइड को मूव करेंगे। तो पहली स्लाइड आपके पास है, that is second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh. देखिए जल्दी से होना चाहिए। अब यहाँ पे आप स्लाइड को रोक के फिर कर सकते हैं और अपने आराम से कीजिए, बट मार्क आउट कि आपके पाँच मिनट के अंदर अंदर सारे ये जो दस क्वेश्चन आएंगे आपके पास, ये three and half minutes, that means means two hundred and ten second में हो जाने चाहिए। सो टोटल की टोटल जितनी भी आपकी पूरी एक्सरसाइज है वो अंडर थ्री हंड्रेड सेकेंड्स हो जानी चाहिए। So that is the first question जो कि हमारा टेन वाले सीरीज में है। Second one, so this is it. और अगर आपके ये सारे क्वेश्चन हो गए हैं अंडर फाइव मिनट्स तो लिखिए वहाँ पे yes I can do it.